केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल यानी सीआरपीएफ ने हाल ही में सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल भर्ती 2023 का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल भर्ती 2023 के योग्य एवं इच्छुक अभ्यर्थी जो विभाग द्वारा निर्धारित शैक्षणिक योग्यता की पात्रा पात्रता रखते हैं, वह अभ्यर्थी अंतिम तिथि से पूर्व विभाग की ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल भर्ती 2023 के लिए ऑनलाइन फॉर्म आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों, हम लोग इस क्लास में अभी सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल भर्ती 2023 के अंदर से जो नई नोटिस आई है इसके बारे में पूरी डिटेल के साथ जानेंगे। इस फॉर्म को भरने के लिए आपके लिए एलिजिबिलिटी क्या चाहिए, एज लिमिट की क्या चाहिए, इन सभी बातों पर हम लोग पूरे डिस्कस करेंगे। इसलिए इस क्लास के अंदर आप लोग बने रहिए। आप अगर एक सरकारी नौकरी की तलाश में हैं तो, और आप अभी तक हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से गवर्नमेंट के द्वारा जो नई वैकेंसी आती है उसको बताने का हम प्रयास करते हैं। तो दोस्तों, अभी के क्लास को हम लोग शुरू करते हैं, अंत तक जरूर जुड़े रहिएगा। इसमें हम आप लोगों को सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल भर्ती 2023 के बारे में पूरा डिटेल से बताने वाले हैं। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल में आरक्षक चालक और आरक्षक चालक सह पंप ऑपरेटर अग्नि सेवाओं के लिए चालक की भर्ती जो 2022 की वैकेंसी है और 23 में ये निकल के आई है। ऑनलाइन आवेदन पत्रों की प्रस्तुत करने की तिथि यानी ऑनलाइन फॉर्म भरने का जो तिथि है वो 23 जनवरी 2023 से शुरू हो चुका है, जिसका अंतिम तिथि 22 फरवरी 2023 है। यानी कि 23 फरवरी से 22 फरवरी 2023 तक आप लोग ऑनलाइन फॉर्म इसको भर सकते हैं और इसका अंतिम तिथि 22 फरवरी 2023 रात के 11 बजे तक आप ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं। अगर हम लोग बात करें इसमें आप लोगों को जो सैलरी मिलने वाला है 21,700 से स्टार्टिंग होगा, जो लास्ट जाएगा उनहत्तर हज़ार एक सौ रुपये लास्ट है। तो इस तरह से ये ध्यान रखिएगा, इसमें सैलरी आपको इक्कीस हज़ार सात सौ से स्टार्टिंग होगा, उनहत्तर हज़ार एक सौ अंतिम जाएगा। इसके बारे में और भी देख लेते हैं। अगर हम लोग बात कर लें इस फॉर्म को भरने के बाद OMR computer आधारित परीक्षा यानी सीबीटी मोड के माध्यम से परीक्षा होगा। उसके बाद तहत लिखित परीक्षा और चिकित्सा परीक्षण से शामिल और भी इसमें शामिल होने के बाद इस इसका सिलेक्शन प्रोसेस आगे बढ़ेगा। इस फॉर्म को भरने के लिए आप केवल केवल और केवल एक ही फॉर्म प्रस्तुत करेंगे। एक से अधिक फॉर्म भरते हैं तो आपके फॉर्म को रिजेक्ट करने की संभावना रहेगी। और अगर बात कर लें, आवेदन केवल ऑनलाइन माध्यम से ही स्वीकार किया जाएंगे। ये ऑनलाइन फॉर्म जो आप भरेंगे इसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे, वहाँ कैसे वहाँ पर भी जाकर आप डायरेक्ट फॉर्म को फिल कर सकते हैं। आगे बात कर लेते हैं शारीरिक मानक परीक्षा जिसको पीटी कहते हैं, शारीरिक दक्षता परीक्षा, दस्ता दस्तावेजीकरण, ट्रेड परीक्षा, लिखित परीक्षा, चिकित्सा परीक्षा निर्धारित और आयोजित की जाएगी। OMR आधारित कंप्यूटर आधारित परीक्षा यानी सीबीटी मोड के अंतर्गत लिखित परीक्षा केवल अंग्रेजी और हिंदी भाषाओं में आयोजित की जाएगी। यानी कि ध्यान रखिएगा, आपका जो एग्ज़ाम होने वाला एग्ज़ाम में आपको दो ही लैंग्वेज से प्रश्न पूछे जाएंगे। एक तो अंग्रेजी माध्यम में प्रश्न रहेगा, दूसरा हिंदी माध्यम में प्रश्न रहेगा। इन्हीं दोनों माध्यम के माध्यम के प्रश्न आप लोगों को परीक्षा हॉल के अंदर परीक्षा में प्रश्न देखने के लिए मिलेगा। मूल प्रतियों में मूल प्रतियों से अपेक्षित पात्रता प्रमाण पत्र दस्तावेज का सत्यापन दस्तावेजीकरण के समय किया जाएगा। यानी कि मूल प्रमाण पत्र आपका जिस समय की दस्तावेज सत्यापन किया जाएगा तो उस समय मूल प्रमाण पत्र का जांच किया जाएगा। भर्ती में अखिल भारतीय आधार पर संचालित किया जाएगा। आगे बात कर लेते हैं अभ्यर्थी द्वारा शारीरिक मानक परीक्षा पीईटी, शारीरिक दक्षता परीक्षा पीईटी, दस्तावेजीकरण ट्रेड परीक्षा, चिकित्सीय परीक्षा में अर्हता प्राप्त कर लेने और इस अधिसूचना में निर्धारित अन्य शर्तों के अधीन लिखित परीक्षा में उनके प्रदर्शन के आधार पर अंतिम परिणाम घोषित किया जाएगा। तो मेरिट जो बनना है दोस्तों ध्यान रखिएगा, मेरिट अंतिम रूप से जो इसका अंतिम रूप से जो प्रकाशन किया जाएगा रिजल्ट, वो लिखित परीक्षा के आधार पर किस तरह का आपका प्रदर्शन रहता है उसी अकॉर्डिंग किया जाएगा, यानी लिखित परीक्षा के आधार पर मेरिट बनाया जाएगा। ऑनलाइन फॉर्म भरने के लिए देखिए यहाँ पर वेबसाइट दिया गया है। वैसे हम आप लोगों के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस ऑफिशियल वेबसाइट को हम वहाँ पर पोस्ट कर देंगे, तो उसके माध्यम से भी आप लोग फॉर्म को वहाँ से फिल कर सकते हैं। प्रत्येक श्रेणी में 10% रिक्तियाँ भूतपूर्व सैनिकों के लिए आरक्षित है। हर कैटेगरी में 10% जो है रिक्तियाँ वो भूतपूर्व सैनिकों के लिए आरक्षित है। राष्ट्रीयता नागरिकता अभ्यर्थी को भारत का नागरिक होना अनिवार्य है। आगे बात कर लेते हैं हम लोग कि रिक्तियाँ किस प्रकार से है। रिक्तियाँ जो पद का नाम है देख लीजिए, पद का नाम है यहाँ पर, तो पद का नाम चालक है और आरक्षक है। इसमें से आरक्षित सीट छिहत्तर है, अनुसूचित जाति के लिए सत्ताईस है, अनारक्षित मतलब सामान्य श्रेणी के लिए छिहत्तर सीट है, अनुसूचित जाति के लिए सत्ताईस सीट है, अनुसूचित जनजाति के लिए तेरह सीट है और अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए उनचास सीट है। आर्थिक रूप से पिछड़े वर्ग के लिए 18 सीट है। उसी तरह कुल टोटल पोस्ट की संख्या हो जाता है एक सौ तिरासी, यानी आरक्षक यानी चालक के लिए जो टोटल पोस्ट है वो एक सौ तिरासी पोस्ट है, जबकि 18 सीट जो है वो आरक्षित है भूत भूतपूर्व सैनिकों के लिए। उसी तरह अगर हम लोग बात कर ले चालक सह पंप ऑपरेटर के लिए तथा अग्नि सेवाओं के लिए चालक सीधी भर्ती, इसमें अनारक्षित जिसको कि जनरल कैटेगरी के कहते हैं, इसमें कुल 111 सीट है। अनुसूचित जाति के लिए 40 सीट है, अनुसूचित जनजाति के लिए 19 सीट है, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए बहत्तर सीट है। आर्थिक रूप से पिछड़े वर्गों के लिए 26 सीट है। इस तरह से टोटल सीटों की संख्या दो सौ अड़सठ है और 27 सीट जो है भूतपूर्व सैनिकों के लिए आरक्षित है, ध्यान रखेंगे। तो इस तरह से जनरल कैटेगरी के लिए टोटल सीट जो है एक सौ सतासी है। अनुसूचित जाति के लिए टोटल सीट जो है सड़सठ है। अनुसूचित जनजाति के लिए टोटल सीट जो है बत्तीस है। अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए टोटल सीट एक सौ इक्कीस है और आर्थिक रूप से पिछड़े वर्ग के लिए जो टोटल सीट है चौवालीस है और टोटल जो पोस्ट है चार सौ इक्यावन पोस्ट है और पैंतालीस पोस्ट जो है भूतपूर्व सैनिकों के लिए। ये तो हम लोग बात कर लिए हैं पद की, यानी रिक्तियां किस प्रकार से है। इसके अलावा आप लोग ध्यान रखिएगा, इस फॉर्म को भरने के उपरांत आप तैयारी करने के लिए भी हमारे YouTube channel से जुड़े रहिएगा, वहाँ पर इस एग्ज़ाम का भी तैयारी हम साथ साथ में करा सकते हैं। आयु सीमा की बात कर लें, आयु मापदंड तो 21 वर्ष से 27 वर्ष के बीच, यानी पूर्वोत्तर क्षेत्र के अभ्यर्थियों सहित अभ्यर्थियों की आयु सीमा का निर्धारण करने के लिए निर्णायक अवधि ऑनलाइन आवेदन की प्राप्ति तिथि यानी अर्थात बाईस दो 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 हज़ार तेईस यानी 22 फरवरी 2023 को न्यूनतम आयु 21 वर्ष होना चाहिए, अधिकतम आयु जो है 27 वर्ष होना चाहिए। आयु सीमा में छूट छूट की बात करें तो गवर्नमेंट के द्वारा जो निर्धारित प्रक्रिया है उस प्रक्रिया के अनुसार अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति संबंध में ऊपरी आयु में पाँच वर्ष के लिए छूट है, जबकि अत्यंत पिछड़ा वर्ग के मामले के लिए ये तीन वर्षों की छूट दी जाएगी। हम लोग बात कर लेते हैं शैक्षणिक योग्यता को, योग्यता के बारे में। तो शैक्षणिक योग्यता अभ्यर्थी ने मान्यता प्राप्त बोर्ड अथवा विश्वविद्यालय से मैट्रिक अथवा इसके समकक्ष परीक्षा उत्तीर्ण की हो, यानी ये टेंथ पास ही है। इसके साथ साथ में आप लोगों के पास शैक्षणिक योग्यता केंद्र सरकार के तहत हेतु मैट्रिक दसवीं कक्षा के समकक्ष घोषित की गई हो। और इसके साथ में अभ्यर्थियों के पास निम्न प्रकार के वाहनों में वैध ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए। को में है भारी मोटर वाहन अथवा यातायात वाहन और हल्के मोटर वाहन, गियर सहित मोटरसाइकिल, इन सभी चीज़ों का ड्राइविंग लाइसेंस आपके पास होना चाहिए। मोटर वाहन अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठासी में निम्नलिखित खंड पर ध्यान दें। धारा चार, मोटर वाहनों की ड्राइविंग के संबंध में आयु सीमा 18 वर्ष से कम आयु का कोई भी व्यक्ति किसी भी सार्वजनिक स्थान का मोटर वाहन चला सकता है। 20 वर्ष से कम आयु का कोई भी व्यक्ति किसी सार्वजनिक स्थान पर यातायात वाहन नहीं चला सकता। धारा सात, कुछ वाहनों के लिए लर्नर लर्निंग लाइसेंस देना देने पर पाबंदी है। किसी भी व्यक्ति को यातायात वाहन चलाने के लिए तब तक लर्निंग लाइसेंस नहीं दिया जा सकता जब तक उसके पास कम से कम एक साल के हल्के मोटर वाहन चलाने हेतु ड्राइविंग लाइसेंस न हो।
आगे बात कर लेते हैं, अनुभव भी इसके साथ में होना चाहिए। भारी मोटर वाहन यानी यातायात वाहन अथवा हल्के मोटर वाहन और मोटरसाइकिल चलाने के लिए तीन वर्ष का अनुभव होना चाहिए, ये भी ध्यान रखना है। आगे बात कर लेते हैं शारीरिक मापदंड क्या होना चाहिए। तो शारीरिक मापदंड में सामान्य अनुसूचित जाति व अन्य पिछड़े वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए उल्लेखित को छोड़कर ऊंचाई एक सौ सड़सठ सेंटीमीटर होना चाहिए, पाँच सेंटीमीटर के न्यूनतम फुलाव के साथ न्यूनतम 80 सेंटीमीटर के साथ में सीना होना चाहिए, यानी 80 से पचासी के बीच में। अब फुलाने के बाद पाँच सेंटीमीटर में अधिक बढ़ना चाहिए। आगे बात कर लेते हैं गढ़वाली, कुमाऊं, गोरखा, डोगरी, मराठा, इन सभी के लिए 160 सेंटीमीटर की ऊंचाई होना चाहिए, जबकि 5 सेंटीमीटर के न्यूनतम फुलाव के साथ न्यूनतम सीमा सीना जो है 78 सेंटीमीटर और फुलाने के बाद 5 सेंटीमीटर की वृद्धि होनी चाहिए। आगे बात कर लेते हैं इस फॉर्म को भरने के लिए आवेदन शुल्क जो है एक सौ रुपया लिया जाएगा, एक सौ रुपया केवल लिया जाएगा। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, ई डब्ल्यू एस से संबंधित अभ्यर्थियों को शुल्क के भुगतान में छूट प्राप्त है, ध्यान रखना है। शुल्क का भुगतान ऑनलाइन माध्यम से कर सकते हैं, चाहे नेट बैंकिंग हो, क्रेडिट कार्ड हो, डेबिट कार्ड हो अथवा रुपे कार्ड हो, यूपीआई हो, यानी एसबीआई के शाखाओं से एसबीआई चालान जनरेट करते हुए नकद के माध्यम से भी आप लोग पेमेंट कर सकते हैं। यानी कि आप फॉर्म को भरने के लिए आवेदन शुल्क एक सौ रुपया लिया जाएगा, वो एक सौ रुपया आप इस मोड में कर सकते हैं, चाहे net banking, credit card, debit card अथवा रुपये से भी कर सकते हैं। इसके बाद अगर आप लोग ऑफलाइन में करना चाहते हैं तो एसबीआई से चालान जनरेट करते हुए नकद भी एक सौ रुपये का जमा कर सकते हैं। और अभ्यर्थी द्वारा ऑनलाइन शुल्क भुगतान 22 फरवरी 2023 रात के 11 बजे तक किया जा सकता है। ऐसे अभ्यर्थी जो एसबीआई से चालान के माध्यम से नकद भुगतान करना चाहते हैं, इनका भुगतान एसबीआई की शाखाओं में कार्य घंटों के दौरान बैंक में 24 फरवरी 2023 तक नगद रूप से कर सकते हैं, बशर्ते उनके द्वारा चालान 22 फरवरी 2023 11 बजे रात से पहले जनरेट कर दिया गया हो। एक बार भुगतान कर दिए गए शुल्क को किसी भी परिस्थिति में वापस नहीं किया जाएगा और न ही उसे किसी अन्य परीक्षा अथवा चयन के लिए समायोजित किया जाएगा। बैंक के लिए यथा लागू शुल्क के अलावा प्रशुल्क कर प्रभाव को उम्मीदवार द्वारा वहन किया जाएगा। लिखित परीक्षा में आप लोगों को वेबसाइट के माध्यम से ऑनलाइन प्रवेश पत्र जारी किया जाएगा, उसी प्रवेश पत्र के माध्यम से ऑनलाइन परीक्षा में आप लोग इसमें प्रवेश कर सकते हैं। आप लोग एग्जामिनेशन के अंदर जो जाएंगे तो एग्जामिनेशन के अंदर जाने के समय चार नवीनतम पासपोर्ट आकार के रंगीन फोटो जिस पर फोटो लेने की तिथि विधिवत रूप से उल्लेखित हो, इस अधिसूचना के प्रकाशन की तारीख से तीन महीने से अधिक पुरानी नहीं हो।
और मूल वैध फोटो आईडी प्रमाण पत्र जिस पर जन्म तिथि भली भांति प्रिंट की हो, जैसे आधार कार्ड, ई आधार कार्ड का print out, voter ID card, driving licence, PAN card, passport, विश्वविद्यालय, कॉलेज, स्कूल या द्वारा जारी पहचान पत्र आपके पास होना चाहिए। प्रवेश पत्र में उल्लेखित अन्य कोई दस्तावेज भी, दस्तावेज भी अभ्यर्थी को परीक्षा में बैठते समय लाना नहीं होगा। भर्ती प्रक्रिया की बात करें, हाइट बार टेस्ट एचबीटी जो है, अभ्यर्थियों को हाइट बार टेस्ट से गुजरना होगा। हाइट बार टेस्ट में योग्य अभ्यर्थी को शारीरिक मानक परीक्षा पीएसटी से गुजरना होगा। शारीरिक मानक परीक्षा पीएसटी, शारीरिक दक्षता परीक्षा पीटी, दस्तावेज ट्रेड परीक्षण। आगे बात कर लेते हैं पीईटी परीक्षा के लिए जो स्पर्धाएं हैं, 800 मीटर का दौड़ है जिसमें के लिए आपको समय दिया जाएगा तीन मिनट पंद्रह सेकेंड का। लंबी कूद तीन अवसर दिए जाएंगे, ग्यारह फीट है। और ऊंची कूद है तीन अवसर दिए जाएंगे जिसके लिए कि तीन फीट और छः इंच का ये ऊंचाई है। ध्यान रखना, ये तो कुछ फिजिकल हो गया जिसको पीईटी कहते हैं। पीईटी पास करने वाले अभ्यर्थियों का उसके बाद पीएसटी उत्तीर्ण करने वाले अभ्यर्थियों निम्नलिखित मूल दस्तावेज प्रमाण पत्रों की जांच की जाएगी। यानी कि पीईटी और पीएसटी उत्तीर्ण करने करने के बाद वो अभ्यर्थी की मूल प्रमाण पत्र जांच की जाएगी, जिसमें से शैक्षणिक प्रमाण पत्र आएगा, जिसमें जन्म प्रमाण पत्र, मैट्रिक अथवा दसवीं पास होने का प्रमाण पत्र होना चाहिए। भारी वैध भारी मोटर वाहन, हल्के मोटर वाहन और गियर वाली मोटरसाइकिल का ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए। इन सभी चीज़ों का जांच आप लोगों को पीईटी और पीएसटी एग्जाम के बाद की जाएगी। तो दोस्तों, हम लोग हम आप लोगों को आज सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल के अंदर से जो नई वैकेंसी आई है उसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी देने का प्रयास किए। हमें उम्मीद है कि ये वीडियो आप लोगों को ज़रूर पसंद आया होगा। एक अच्छा सा कमेंट कमेंट बॉक्स में जरूर कीजिए। आज के क्लास के लिए इतना ही। अगले क्लास में फिर से अगले जानकारी के साथ मिलते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।